मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा आज हम मैथ्स में Magic Square करेंगे, ठीक है? ये हमें दिया हुआ है थ्री बाई थ्री का एक Magic Square. ये स्क्वायर का आप जानते हैं कि स्क्वायर की लेंथ और ब्रेथ हमारी क्या होती है? सेम होती है। ये हमारी लेंथ अगर टू सेंटीमीटर है तो ब्रेथ भी कितनी होगी? टू सेंटीमीटर। अगर ब्रेथ हमारी फाइव सेंटीमीटर है तो लेंथ भी हमारी कितनी होगी? फाइव सेंटीमीटर। तो हमें ये स्क्वायर दे रखा है थ्री बाई थ्री, यानी इस स्क्वायर के अंदर थ्री बॉक्सेस तो वर्टिकली में है, one two three and three three box हमारे हॉरिजेंटली है। अभी हमारे पास कुछ डिजिट्स दी हुई हैं इन बॉक्सेस में। हमारे पास जो स्क्वायर्स हैं उनके बॉक्सेस हैं one two three four five six seven eight nine. ये नाइन बॉक्सेस हमें इस स्क्वायर के अंदर दिए हुए हैं। सो, इसके लिए हमारे पास जो रूल दिया हुआ है the sum of this number is fifteen, यानी इस स्क्वायर का जो आ, सम होगा हर रो का हर कॉलम का कितना होगा? फिफ्टीन होगा। तो अब हम इसे फाइंड आउट कैसे करेंगे? तो हम इसको फाइंड आउट करने के लिए ये सिक्स है तो ये एज्यूम कर लेते हैं हम, ये ए है ये बी है, इसको हम सी मान लेते हैं, इसको डी मान लेते हैं और इसको हम ई मान लेते हैं, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए हम चाहें तो इसको ये कॉलम में भी सॉल्व कर सकते हैं और चाहे तो रो में भी सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन सॉल्व करने से पहले हमें ये देखना है कि हम इसको ईज़िली कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारा जो ईज़िली सॉल्व करने का तरीका ये है, इसमें नाइन है इसमें फोर है, यानी इसमें दो फिल है हमारे पास, एक नहीं है। अब रूल हमारा कहता है कि the sum of is fifteen, यानी हर रो का हर कॉलम का सम कितना होना चाहिए, यानी इन तीनों का सम भी फिफ्टीन होना चाहिए, इन तीनों का भी फिफ्टीन होना चाहिए, इन तीनों का भी फिफ्टीन होना चाहिए अगर हम कॉलम्स में कर रहे हैं। और अगर हम रो में कर रहे हैं तो इसका सम भी फिफ्टीन होना चाहिए, इसका सम भी फिफ्टीन होना चाहिए और इसका सम भी फिफ्टीन होना चाहिए। तो हम फर्स्ट हमारे पास दिया हुआ है six plus A plus B, इनका सम कितना होना चाहिए? फिफ्टीन। सेकंड हमारा दिया हुआ है C plus five plus D, इनका सम हमारा कितना होना चाहिए? फिफ्टीन। नेक्स्ट हमारा दिया हुआ है E plus nine plus four, इनका सम भी हमारा कितना होना चाहिए? फिफ्टीन। अब इन दोनों में हमारे पास दो नंबर्स नहीं पता, इसमें भी दो नंबर्स नहीं पता, लेकिन इसमें हमें दो नंबर्स पता है, यानी सिर्फ एक नंबर का पता लगाना है जो कि बहुत इजी है। नाइन प्लस फोर कितने होते हैं हमारे? थर्टीन, ठीक है। तो अब हम क्या कर लेते हैं, E plus nine plus four thirteen, ये फिफ्टीन है हमारा। ई इक्वल्स टू फिफ्टीन, ये थर्टीन इधर जाके माइनस में हो जाएगा तो हमारे पास ई कितना आ गया? टू। तो देखिए यहाँ पे अगर हमारा थ्री आ जाता है, नाइन प्लस फोर थर्टीन और प्लस टू हमारा कितना हो गया? फिफ्टीन, यानी इसका सम हमारा कितना आ चुका है? फिफ्टीन आ चुका है। तो यानी जो ये वाला बॉक्स अब हमारा न्यू बॉक्स तैयार होगा, ये सिक्स है, ये फाइव है और ये फोर है, ये नाइन है। ये हमारा कितना आंसर मिल गया हमको? टू। यानी nine plus two plus four हमारा कितना हो गया? फिफ्टीन। इसका हमें आंसर मिल गया फिफ्टीन। अब हमारे पास एक और नंबर है जिसका हमारे पास आंसर मिल चुका है सिक्स टू। तो इसका हमें आंसर मिल चुका है सिक्स प्लस टू हमारा एट होता है। अब हमें फिफ्टीन बनाने के लिए कितने नंबर और चाहिए इसमें? तो six plus two eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, यानी यहाँ पे कितना आ जाएगा? सेवन। तो ये वाला कॉलम भी हमारा कितना हो गया? फिफ्टीन। ठीक है, अब हमारे पास वापस से इसमें दो नंबर है, इसमें सिर्फ एक ही नंबर चाहिए। तो सेवन प्लस फाइव कितना हुआ? ट्वेल्व। ट्वेल्व में हमें कितना चाहिए? थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन। तो ये हमारा कितना हो गया? फिफ्टीन। अब ये भी हमारे पास दो नंबर है, ये भी दो नंबर है, तो इनको ऐड कर लेते हैं। ठीक है, फोर प्लस थ्री हमारा कितना हो गया? सेवन। और फिफ्टीन बनाने के लिए हमें कितना चाहिए? फोर प्लस थ्री सेवन हो गया। अब हमें फिफ्टीन बनाने एट। ठीक है, अब ये हमारा ये वाला भी हमारा फिफ्टीन हो गया। ठीक है, ये वाला भी हमारा फिफ्टीन है, ये वाला भी फिफ्टीन है, ये भी फिफ्टीन है। अब बचा ये, तो एट प्लस सिक्स कितना हो गया? फोर्टीन, वन कितना हो गया? फिफ्टीन। तो ये हमारा स्क्वायर क्या हो गया है? कंप्लीट हो गया है।